जय हिंद, welcome to Vijaypath education Palampur. एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज All India Sainik School का एग्जाम कंडक्ट करवाया गया, तो उसकी आंसर की के साथ हम आपके साथ जुड़ चुके हैं। जल्दी से एक बार वीडियो को शेयर आप ज़रूर कर दीजिए और कितने क्वेश्चन आपके बिल्कुल सही जाते हैं वो आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। मैथ के सेक्शन को हम सॉल्व करेंगे और किस तरीके से आपके क्वेश्चन पूछे गए थे बेसिक टू हाई लेवल, ये भी हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे और अपने अपने आंसर जो है वो आप चेक करते जाइए। तो स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स से ये क्वेश्चन पूछा गया था। टोटल पचास क्वेश्चन Sainik school में मैथ के पूछे जाते हैं। तो देखिए दो पॉइंट छः किलोग्राम का मतलब होता है छब्बीस सौ ग्राम और तीन किलो सात सौ ग्राम यानी कि सैंतीस सौ ग्राम, दोनों को हम क्या करेंगे, ऐड कर देंगे। तो ये हमारा कितना बन जाएगा, तिरसठ सौ ग्राम बन जाएगा, यानी कि छह किलो तीन सौ ग्राम। ऑप्शन नंबर ए जो था वो इसका राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है। यहाँ पे बताया गया कि एक ठोस घनाभ यानी कि एक क्यूब है और उसकी उसको एक मेल्ट करके जो है वो क्या बनाया गया, एक बड़ा, हाँ एक सॉरी क्यूबॉइड है, उसको पिघला के एक क्यूब बनाया गया। तो देखिए जब भी कोई थ्री डी इमेज होती है या थ्री डी जो हमारे पास मटेरियल है, बाकी जैसे कि अगर मैं बात करूं आयत है या हमारा रेक्टेंगल है या फिर हमारा स्क्वायर है, हमारा वृत्त है जिसको हम सर्कल बोलते हैं, सारे टू डी शेप्स आती हैं और ये क्यूब, क्यूबॉइड, कोन, ये हमारी थ्री डी आती हैं। तो जब भी हम एक थ्री डी शेप को पिघला के किसी नई शेप में बनाते हैं सिर्फ थ्री डी में, तो उसका वॉल्यूम जो है वो कभी चेंज नहीं होता। यानी कि जो क्यूबॉइड है उसका वॉल्यूम और जो क्यूब है उसका वॉल्यूम क्या आएगा, सेम आएगा, वो चेंज नहीं होता है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसका जो वॉल्यूम है वो निकालेंगे। तो वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है length into breadth into height. तो थ्री इंटू एट इंटू नाइन जो है वो हमारे पास कितना बनेगा, दो सौ सोलह बन जाएगा। तो उसका भी आ, तो जो क्यूब है उसका भी वॉल्यूम जो है वो कितना आएगा, दो सौ सोलह आएगा। तो उसका फॉर्मूला होता है ए क्यूब, तो ये दो सौ सोलह, तो दो सौ सोलह किसका क्यूब रूट होता है, छह का होता है। तो ऑप्शन नंबर वन छह सेंटीमीटर इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है। एट स्मॉल क्यूब्स हैं और उनको जो है वो उनकी जो एज है वो टू सेंटीमीटर है और उसको एक बड़ा क्यूब बनाना है तो उसका हमें वॉल्यूम बताना है। देखिए उसकी जो हाँ उसका हम वॉल्यूम निकालेंगे तो टू सेंटीमीटर जो है वो उसकी साइड है, तो ए क्यूब का फॉर्मूला लगेगा। तो टू का क्यूब कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा। और उसके कितने क्यूब बनाने हैं, आठ, आठ क्यूबों से वो बना, तो एट इंटू एट कितना आ जाएगा, सिक्सटी फोर आ जाएगा। Option number three, sixty four is the right answer. Next question number twenty nine है, फोर ट्वेंटी जो ऑरेंज है उनका, उनकी कीमत दी गई है पच्चीस सौ बीस और आठ दर्जन संतरों का मूल्य जो था वो हमें बताना था। तो देखिए एक संतरे का मूल्य कितना आएगा, तो हम पहले चार सौ बीस का हमें बताया गया था कितना, पच्चीस सौ बीस, तो एक संतरे का कितना आ जाएगा, पच्चीस सौ बीस बटा चार सौ बीस, ठीक है। यहां से हम इसकी वैल्यू को निकाल सकते हैं और आठ दर्जन का निकालना है, आठ दर्जन का मतलब कितना हुआ, आठ गुणा बारह करेंगे, बारह अट्ठे छियानवे, तो गुणा कर देंगे हम किसके साथ, नाइन्टी सिक्स के साथ। इन सभी को सॉल्व करके पंद्रह सौ छिहत्तर, सॉरी पाँच सौ छिहत्तर, पंद्रह सौ नहीं पाँच सौ छिहत्तर, जो कि ऑप्शन नंबर फोर था वो इसका राइट आंसर आना था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी है, सोलह बस्तों का जो मूल्य था वो कितना दिया गया था, सिक्सटीन बैग्स का मूल्य जो था वो दिया गया था पंद्रह सौ बीस, ठीक है। एक बैग का हम मूल्य निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, पंद्रह सौ बीस बटा सोलह, और हमें तीन बैग का निकालना तो गुणा कर देंगे तीन से, तो ये सिक्सटीन से हमारा डायरेक्ट कट जाएगा नाइन्टी फाइव टाइम, नाइन्टी फाइव को थ्री से करेंगे तो two eighty five and option number four is the right answer. Next question number thirty one, thirty one में हमें बताया गया था कि कौन सी ऐसी आ, फिगर है जो कि इक्वल है थ्री राइट एंगल्स के। देखिए थ्री राइट एंगल्स का मतलब होता है नाइनटी इंटू थ्री यानी कि टू सेवेंटी, टू सेवेंटी एंगल जहां से बनता हो। तो देखिए एक सर्कल का प्रॉपर एंगल कितना होता है, वो होता है थ्री सिक्सटी। अगर इसको मैं डिवाइड करूं वन एटी वन एटी, इसको और डिवाइड करूं तो नाइनटी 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 एंड नाइनटी, चार नाइनटी आ जाएंगे। तो ऑप्शन नंबर अगर एक ही बात करूं एंगल ई, ये जो एंगल ई है देखिए ये 90 डिग्री का है, तो बाकी जो बचा वो 270 होगा। 270 का मतलब है 3 इंटू नाइन्टी यानी कि 3 एंगल आएंगे कितने कितने के, राइट एंगल के, ठीक है जी। तो ये बिल्कुल सही है, ई वाला तो सही आएगा। उसके बाद सी को चेक करते हैं, हाँ सी का, सी वाला कहाँ पे है, हाँ ये वाला है सी। तो देखिए ये टोटल एंगल कितने का आएगा, ये आएगा 360 का। ये चीज जो है वो 90 की दी गई है, तो बाकी जो बच जाएगी वो भी 270 की आएगी। Then option number one E and C is the right answer. Next question number 32, इसमें हमें बताया गया था कि उस एंगल का हमें नाम बताना है जिसकी जो मेजरमेंट है वो 146 और 82 के अंतर से यानी कि डिफरेंस से 26 ज्यादा है। तो 140 और 82 को डिफरेंस कर लो, माइनस कर लो, तो माइनस करने से कितना आ गया 64, और उससे कितना है 26 ज्यादा है, तो 26 ऐड करने पे कितना आएगा 90, और 90 को हम क्या बोलते हैं, राइट एंगल बोलते हैं। Then option number three is the right answer. Next question number 33, देखिए 40 एंड 50 हमें ट्रायंगल का आ, उसकी वो एंगल बताया गया था, 40 एंड फिफ्टी तभी बन सकते हैं जब एक एंगल कितने का हो, नाइन्टी का हो, क्योंकि ये बनेगा हमारा फोर्टी का, ये बनेगा कितना फिफ्टी का, क्योंकि फोर्टी फिफ्टी नाइन्टी ये हो गया, तीन एंगल होते हैं तो एक एंगल आएगा नाइन्टी का, जो कि हमारी एक राइट एंगल बनेगी। So option number second is the right answer. Next question number thirty four, यहाँ पे आपको अरेंज करना है असेंडिंग ऑर्डर में। तो असेंडिंग ऑर्डर में आप इसको इजीली डिवाइड करके कर सकते हैं, या फिर इसका एक और सबसे आसान सा मेथड होता है, आप सबके साथ क्या लगा दीजिए, जीरो लगा दीजिए, ठीक है, सबके साथ आप जीरो लगा दीजिए। और जब आप इसको डिवाइड करेंगे ट्वेंटी बाई थ्री बनाइए तो ये आपके पास सिक्स पॉइंट सिक्स आएगा, और फाइव और इसको करेंगे जब आप तो ये आपके पास एट पॉइंट थ्री समथिंग आएगा। नेक्स्ट सेवेंटी बाई एटी एट करेंगे तो एट पॉइंट सेवन आएगा, और नाइन्टी बाई फोर्टीन करेंगे तो सिक्स पॉइंट फोर आएगा। देखिए अब सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, सबसे बड़ा नंबर है यहाँ पे असेंडिंग ऑर्डर बताना हमें। असेंडिंग कौन सा होता है, छोटे से बड़ा, तो सबसे पहले छोटी रकम आएगी। छोटी रकम कौन सी हुई, देखिए छोटी रकम हुई छह पॉइंट चार वाली, छह पॉइंट हाँ छह पॉइंट चार वाली जो है वो सबसे छोटी हुई। हमें थर्ड पोजीशन पे बतानी, ये फर्स्ट आ गई, ठीक है, ये सेकंड आ गई उससे बड़ी, उसके बाद तीसरे नंबर पे आएगी 8.3 वाली। 8.3 कहाँ से आया, फाइव बाई सिक्स से आया, तो फाइव बाई सिक्स जो था वो इसका क्या था, राइट आंसर था। बाकी भी इसकी बेसिकली अदर भी ट्रिक है, उनसे भी आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। एलसीएम मेथड भी इसमें यूज किया जाता है, उससे भी आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट आपको अरेंज करना था फ्रैक्शंस को डिसेंडिंग ऑर्डर में, तो फिर से आप उसी तरीके से इसको चेक कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे, मैं इसको थोड़ा सा साइज इसका छोटा कर देता हूँ। देखिए मैंने इसको ट्वेंटी बना दिया, इसको भी ट्वेंटी बना दिया, इसको भी ट्वेंटी, इसको भी ट्वेंटी। आप इसको रफली रफली काटिए, ये आपका नाइन इंटू टू और ये टू पॉइंट समथिंग में जाएगा, ये आपका पूरा चार में कट जाएगा, ये आपका कितना जाएगा एक ए वन पॉइंट समथिंग में जाएगा, और ये आपका कितना जाएगा टू पॉइंट नाइन की फॉर्म में जाएगा। तो देखिए अवरोही क्रम यानी कि डिसेंडिंग ऑर्डर, घटता क्रम, बड़ी रकम पहले आएगी, तो बड़ी रकम कौन सी है, फोर वाली, यानी कि टू बाय फाइव जो है वो सबसे पहले आएगा। तो टू बाय फाइव वाला जो ऑप्शन है वो एक ही ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर सेकंड। ये बच्चे ने क्वेश्चन ऑप्शन फोर किया, ये गलत है, सेकंड ऑप्शन जो है वो इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, यहाँ पे हमें बताना था सबसे बड़ी रकम कौन सी है। तो देखिए फिर से हम उसी तरीके से करेंगे, आप जीरो जीरो लगाइए सभी में, अब इसको डिवाइड कीजिए। तो जब आप इसको डिवाइड करेंगे तो सेवन बाय ट्वेल्व जो है वो सबसे बड़ी रकम निकल के आएगी, क्योंकि ये हमारी फाइव पॉइंट एट समथिंग में जाएगी। हाँ आप डायरेक्ट भी डिवाइड इसको कर सकते हैं। हाँ तो इसका जो सेवन बाय ट्वेल्व है वो थर्ड ऑप्शन जो है वो इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, हमें थर्टीन पॉइंट फाइव जो है वो चाहिए और five point five by thirteen में क्या ऐड करें, तो हम क्या करेंगे, फाइव बाई थर्टीन में एक्स ऐड कर देंगे, ठीक है, प्लस के एक्स कर देंगे और हमें कितना आ जाएगा, थर्टीन बाई फाइव आ जाएगा। अब ये फाइव बाई थर्टीन यहाँ से हट के दूसरी तरफ जाएगा तो किस में चला जाएगा, माइनस में चला जाएगा। एलसीएम मेथड से सॉल्व करेंगे, ये आ जाएगा सिक्सटी फाइव, ये वन सिक्सटी नाइन और माइनस के five into five twenty five, one sixty nine में से ट्वेंटी फाइव चले गए one forty four by sixty five, तो वन फोर्टी फोर यहाँ पे ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। यहाँ पे बच्चे ने सॉल्व किया लेकिन हल्की सी एक छोटी सी मिस्टेक कर दी, तो उस वजह से देखिए इसके जो आंसर है उसमें कहीं ना कहीं पे फर्क आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, यहाँ पे हम एलसीएम मेथड से जो है वो इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। प्रत्येक टुकड़े की लंबाई जो थी वो हमें बतानी थी, तो यहाँ पे इसका जो राइट आंसर था वो था आ, हाँ इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर टू, थर्टी जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट थर्टी नाइन्थ क्वेश्चन है, यहाँ पे हमें एलसीएम मेथड से इसको सॉल्व करना था, तो फॉर्मूला होता है first value into second divide by sorry LCM into HCF, LCM into HCF equal to first value into second value, ये फॉर्मूला होता है। तो एलसीएम और एचसीएफ दिया गया था, 150 बाय ट्वेंटी फाइव कर दिया और डिवाइड कर देंगे सेकंड टर्म से, तो ये कट जाएगा थ्री टाइम और ये कट जाएगा हमारा 50। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ जो था वो इसका राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 40 है, यहाँ पे आ, एक दुकानदार ने जो है वो एक आ, मेज और एक कुर्सी खरीदी 1900 और 600 की, तो 1900 और 600 कितने हो जाएंगे टोटल 2500 की उसने कुर्सी खरीदी और 15% लाभ, तो यानी कि 115 बटा सौ की वैल्यू आपसे पूछी है, दो जीरो से दो जीरो कटेंगी, 115 को 25 से करेंगे अट्ठाईस पचहत्तर इसका राइट आंसर आएगा, जो कि ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 41 है, देखिए 340 अंक लिए कितने में से, 400 में से, और परसेंटेज में निकालना तो गुणा आप 100 करेंगे, दो जीरो से दो जीरो कट गई, चार से जब आप इसको काटेंगे तो हमारा ये पूरा का पूरा कट जाएगा, 85 में कटेगा। हाँ 85 ऑप्शन नंबर फोर जो था इसका राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 42, यहाँ पे बताया था जिसका 20% 10 के बराबर है, यानी कि x का 20% 20 बटा सौ किसके बराबर है, 10 के बराबर है। ये कट जाएगा 5 से, 5 ऊपर जाएगा, 10 के साथ गुणा होगी तो आंसर 50 जो है वो यहाँ पे निकल के आएगा। नेक्स्ट 43 है, किसी संख्या का 46% यानी कि x का जो 46% है वो किसके बराबर है, 115 के बराबर है। तो 46 बाय हंड्रेड इस तरफ जाएगा तो 100 ऊपर चला जाएगा, 46 नीचे आ जाएगा, ठीक है। अब इसका 150% बताना है तो इसका मैं साथ में निकाल देता हूँ 150%, डेढ़ सौ बटा सौ, सौ से सौ कट गया, तो इस पूरी वैल्यू को जब मैं सॉल्व करूंगा तो आ, मेरा राइट आंसर आएगा 375। हाँ, ऑप्शन नंबर फोर जो है इसका राइट आंसर था। नेक्स्ट फोर्टी फोर्थ क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पे बताया गया 120 तक उसको गर्म किया गया और फिर 34 जो है वो कम हो गया। हाँ, तो 120 में से 34 कम कर देंगे, फिर 45 क्या कर दिया, बढ़ा दिया। 45 जब बढ़ा दिया तो इस पूरी वैल्यू को कैलकुलेट करके जो है वो 131 इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 45 है। तो ये हमारा फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन था। इसका फॉर्मूला होता है Celsius by five is equal to F minus thirty two by nine, ये फॉर्मूला है। और डिग्री सेल्सियस की वैल्यू आपके पास दी गई थी 62, तो आपको यहाँ पे डिग्री सेल्सियस में आपको कितना भरना था, आपको यहाँ पे भरना था 62 और इसकी पॉइंट्स में आपकी वैल्यू जानी थी one forty three point six Fahrenheit. Option number A जो था इसका राइट आंसर था। नेक्स्ट आपको <coughs> मैच करना था, तो देखिए यहाँ पे एक सिंपल सा पैटर्न अगर आप फॉलो करें तो ही आपका राइट आंसर जो है वो निकल आना था। देखिए वृत्त को दो समान भागों में बांटता कौन है, ये वृत्त है, सर्कल है, इसको जब मैं दो बराबर भागों में बांट देता हूं तो उसको डायमीटर कहा जाता है, यानी कि सी का फर्स्ट आएगा। तो देखिए सी का फर्स्ट, देखिए यहाँ पे सी का सेकंड है, ये तो होगा नहीं, ये सी का फर्स्ट है, बाकी कहीं पर भी सी का फर्स्ट नहीं है, तो ऑप्शन नंबर टू जो है वो राइट आंसर था। बाकी सारे आपको चेक करने की जरूरत नहीं होती है, ये चीज आप ध्यान देंगे। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 47 है। देखिए ये सर्कल है और इस सेंटर पॉइंट से आप किसी भी लाइन को टच करवाएंगे वो हमेशा उसकी क्या आएगी, रेडियस ही आएगी। ये टोटल जो है वो हमारे पास आठ दी गई है, तो हाफ जो है वो कितनी आएगी, फोर आएगी। अगर यहाँ से लेके यहाँ तक ये फोर है तो आप किसी भी पॉइंट तक आप लेके जाएं वो हमेशा फोर ही रहेगी, तो ओ और पी वाला भी एरिया कितना आएगा, फोर सेंटीमीटर आएगा, इसलिए right answer option number two. Next question number forty eight, यहाँ पे बताया गया जसपाल ने एक पुरानी कार जो है वो एक लाख अठारह हजार में खरीदी, सात हजार उसका रख रखाव पे कार्य कर दिया। देखिए जब भी हम कोई मेंटेनेंस का वर्क करते हैं तो वो सारा का सारा सीपी में ही काउंट किया जाता है। एक लाख अठारह हजार और सात हजार जो है वो दोनों हमारे सीपी में काउंट किए जाएंगे, दोनों को ऐड करेंगे तो एक लाख पच्चीस हजार हमारी सीपी बनी। और एसपी हमारी कितनी दी गई है, जो एसपी है वो हमारे पास दी गई है एक लाख चालीस हजार। तो देखिए 125 की खरीदी, 140 में बेच दी, तो फायदा कितने का हुआ, <clears throat> हाँ 125 और 140 को आप क्या करेंगे यहाँ पे वो करेंगे तो 15 का फायदा है, यानी कि 15,000 का हमें फायदा हुआ। किस पे, किसके ऊपर, सीपी के ऊपर हमेशा फायदा होता है। तो बारह हजार पाँच सौ, सॉरी बारह नहीं, एक लाख पच्चीस हजार और गुणा कर देंगे सौ से, सारी की सारी वैल्यूज को काट के आंसर आएगा बारह परसेंट, जो कि ऑप्शन नंबर थ्री हमारे पास दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन है, तो इसका हमें आ, नाइन्थ, यहाँ पे जो राइट एंगल है उसका हमें टेंथ पार्ट बताना था। नब्बे का जो टेंथ पार्ट होता है वो कितना होता है, नाइन आता है। तो उसके बाद हमें उसका जो सप्लीमेंट्री एंगल है और आ, जो कम्प्लीमेंट्री एंगल है उसके वो पार्ट्स बताने थे। तो इसका 99, हाँ ऑप्शन नंबर ए 99 जो था वो इसका राइट आंसर आना था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 50 है। देखिए यहाँ पे समकोण के आधे के तिगुने का ये चीज हमसे पूछी गई थी। तो <clears throat> जो क्वेश्चन नंबर 50 है, हाँ इसका जो राइट आंसर आएगा, देखिए बोला क्या गया, समकोण के आधे यानी कि जो सप्लीमेंट्री एंगल है उसके three times of the half of the right angle. हाँ ऑप्शन नंबर ए जो था वो इसका राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 51 है। तो क्वेश्चन नंबर 51 जो है वो यहाँ पे एक्स का मान हमें बताना था। तो एक्स का मान यहाँ से निकल के आएगा। ये टोटल एंगल 180 डिग्री का होता है और 180 में से हमें 50 और 32 जो थे वो कम कर देने थे। 180 में से 50 और 32 हमें कम कर देने थे, तो 98 जो था वो हमारे पास आंसर ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका राइट आंसर आना था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है 52। तो 52 फोर डिजिट की जो सबसे हाईएस्ट वैल्यू है यानी कि फोर टाइम नाइन, उसमें से हमें थ्री डिजिट की सबसे छोटी वैल्यूज को कम करना था, तो 10099 इसका राइट आंसर था, 10099 ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है हमें डिफरेंस बताना था सबसे बड़ी और सबसे छोटी वैल्यूज का। तो सबसे बड़ी जो है वो बड़े डिजिट आप सबसे पहले लिखेंगे 5 3 2 1 0, और सबसे छोटे के लिए जो है वो जीरो को हमेशा मिड में लिखा जाता है, जीरो से स्टार्टिंग नहीं की जाएगी, सेकंड अक्षर से उसको हम बनाएंगे 3 5, ठीक है, 1 0 2 3 5 दोनों को कम करेंगे तो 4 2 9 7 5 इसका राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है डिविजिबल बाय थ्री। तो आम इसको आप क्या करेंगे, इन पूरी वैल्यूज का आप सम कर दीजिए, जैसे पाँच और एक छः, आठ नौ तीन दो, और जो भी आंसर आएगा उसको आप थ्री से डिवाइड करके देखिए क्या वो कट रहा है या नहीं कट रहा है। अगर वो कटेगा इसका मतलब थ्री से डिवाइड है, नहीं कटेगा तो वो तीन से डिवाइड नहीं है। तो सेकंड ऑप्शन जो है ये हमारा नहीं कटेगा। देखिए one one seven three four two, तो ये कितना बनेगा, सात और तीन दस, चार चौदह, दो सोलह, सॉरी एक मिनट, वन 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 थ्री से विभाज्य नहीं है, सात और तीन दस, अठारह, नहीं ये तो हमारा कट जा रहा है आई थिंक। एक बार इसको चेक कर लेते हैं। One one seven three four two divide by three, हाँ ये हमारा कट जाएगा। ऑप्शन नंबर सेकंड नहीं है इसका, हाँ ऑप्शन नंबर सेकंड तो नहीं है। एक बार बाकियों को चेक करके देख लेते हैं।
हाँ, बाकियों को एक बार चेक करके देख लेते हैं। Five one eight nine three two divide by three, तो ये हमारा पॉइंट में जाएगा। ऑप्शन नंबर वन जो है वो इसका, सॉरी यहाँ पे बताया गया था कौन सी संख्या तीन से भाग है, तो सेकंड ऑप्शन जो है वो तीन से हमारा कट जाएगा। हाँ, तो ऑप्शन नंबर सेकंड ही इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन था, तो 144 बाय नाइन आप करेंगे तो 16 आएगा, 16 इंटू टू प्लस के छः माइनस चार, सोलह दूने बत्तीस, बत्तीस और छः, बत्तीस और छः अठतीस, अठतीस में से चार चले गए चौंतीस। राइट आंसर था आपके पास thirty four, thirty four is the right answer. Next question था, देखिए अट्ठाईस और पैंतीस हजार का निवेश किया है, इन्वेस्ट किया है, तो आप इसको रेशो के मेथड से करते हैं। ये 28 और ये आ जाएगा 35, 7 से कट जाएगा 4 टाइम, 7 से कट जाएगा 5 टाइम। तो देखिए ये आ गया किसका, जेश का, ये आ गया मोहन का। मोहन का हिस्सा कितना है 5, और हमने रेशो के अकॉर्डिंग निकाला 5, और क्वेश्चन में कितना बताया 6250, तो एक की वैल्यू कितनी आएगी 6250 डिवाइड बाय 5, और हमें टोटल कुल जो प्रॉफिट हुआ वो बताना, तो 5 और 4 टोटल कितना हुआ 9 हुआ, तो मल्टीप्लाई हम कर देंगे 9 से, तो जो हमारे पास राइट आंसर आएगा वो आएगा 11250। Option number three is the right answer. Next question number 57, यहाँ पे 20 केजी टोटल जो था वो मिक्सचर दिया गया था, 4 केजी जो थी वो काली दाल है, 4 जो है वो कितनी है ब्लैक वाली कितनी है 4 है, तो येलो कितनी आ जाएगी 16 आ जाएगी। उसकी रेशो हमें बतानी थी, तो one ratio four, one ratio four, option number two इसका राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 58, ये एसआई का क्वेश्चन है, सिंपल सा आपके पास इसका फॉर्मूला लगाइए, आ, ये आप फॉर्मूला लगाएंगे पच्चीस हजार गुणा छः गुणा चार बटा सौ, दो जीरो से दो जीरो आपकी कट जाएंगी, पच्चीस को चार से करेंगे आप कितने कितना आ जाएगा हजार, और हजार को छः से किया छः हजार, और तो छः हजार आपके पास क्या बना ब्याज बन गया, और पच्चीस आपके पास पहले से थी और छः हजार और पच्चीस और छः इकतीस हजार जो है वो टोटल राशि बनेगी। ऑप्शन नंबर सेकंड इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 59 में आपको बताया गया है 9% का आपको जो है वो आ, रेट दिया गया है और आपकी जो राशि है वो 1800 से 2610 होगी। आपने 1800 लिया, आपने 1800 बैंक में डाला और आपको कितने सालों के बाद 2610 हो जाएगी, इस तरीके का क्वेश्चन है। देखिए 1800 तो आपका था, यानी कि ये तो आपका प्रिंसिपल है, 2610 आप, आपको बैंक वालों ने दिया, तो कुछ पैसा तो बैंकों ने खुद भी डाला होगा, तो कितना डाला आप गैप निकालिए, माइनस कर लीजिए, आप इसको क्या कीजिए, माइनस कीजिए। इसका मतलब 810 रुपये बैंक वालों ने डाले, 1800 आपके थे, तभी आपके कितने बन गए 2610। तो 810 बैंक ने डाला, बैंक का मतलब है उसने ब्याज दिया, तो एसआई का मान 810 है। आप फॉर्मूला लगाइए, 800 S I is equal to principal, तो 1800 इंटू रेट, रेट कितना दिया गया 9, टाइम आपके पास है नहीं, डिवाइड करेंगे 100 से। जब आप टाइम का यहाँ पे वैल्यू निकालेंगे तो टाइम आपके पास कितना आ जाएगा, 5 साल, जो कि आपके पास ऑप्शन नंबर सेकंड में दिया गया था। Next question number 60, most important and easy question था। आपको पेरीमीटर बताना था, तो पेरी, पेरीमीटर का मतलब होता है जितनी भी साइडें हैं उनको आप ऐड कर दीजिए। आप इसको सिंपल ऐड कैसे करेंगे, देखिए दो कितनी बार है वो आप चेक कीजिए, 1 2 3 4 5 6 7 और 8, तो 8 को आप 2 से गुणा कर दीजिए, यानी कि 16 सेंटीमीटर ये बन गया। अब 4 को काउंट कीजिए, 1 2 3 4 5 6 7 और 8, तो 4 भी कितनी बार है, 8 बार है, तो 8 चौके बत्तीस, बत्तीस और 16 कितने हो जाएंगे, 48। तो option number 3 48 is the right answer. Next question number 61, इसमें हमें क्या बताया गया, क्वेश्चन नंबर 61 में हमें क्या बताया गया, यहाँ पे बताया गया था कि जो पिंकी है वो 50 मीटर के एक वर्ग यानी कि स्क्वायर, सॉरी यहाँ पे एक वर्ग है, सॉरी यहाँ पे थोड़ी सी डायग्राम में, सॉरी यहाँ पे, हाँ ये आ गया हमारे पास एक स्क्वायर आ गया, और इसके क्या करती है वो, इसकी साइड कितनी है, 50 मीटर है और 6 चक्कर लगाती है, ठीक है। तो इसका हम क्या निकालेंगे, पेरीमीटर निकालेंगे। तो पेरीमीटर का फॉर्मूला होता है 4 इंटू साइड, 4 को 50 से करेंगे तो 200, यानी कि 200 मीटर एक चक्कर करती है, 6 चक्कर लगाएगी तो कितना आ जाएगा, 1200 मीटर का वो चक्कर करती है। अब एक आ गया, उसकी दोस्त आ गई श्रुति, अब वो रेक्टेंगल की शेप में जाती है, ये 160 है और ये 120 है। इसका पैरम, इसका भी पेरीमीटर निकालेंगे, 4 इंटू लेंथ प्लस ब्रेथ होता है, तो सॉरी 2 इंटू फोर नहीं, 2 इंटू लेंथ प्लस ब्रेथ, ये आ जाएगा 160 जमा 120, तो <clears throat> ये आ जाएगा 160 और 20 कितना आ जाएगा 280, दो को से घात गुणा करेंगे तो 560। हाँ एक चक्कर में 560 जाती है, दो चक्कर लगाती है तो 560 का डबल कितना आ जाएगा 1120। तो एक जाएगी 1200 और दूसरा जा रही 1120। तो सबसे बड़ा चक्कर कौन लगाती है वो आप बताइए, सबसे अधिक चक्कर कौन लगाता है, सबसे अधिक चक्कर जो है वो लगाता है आ, पिंकी। हाँ पिंकी लगाती है। दोनों का गैप आप चेक कर लीजिए, कितने का गैप आएगा, 80 का गैप आएगा। हाँ, तो ऑप्शन नंबर टू जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 62 है, आपको यहाँ पे औसत बताना है, औसत बताना है आपको, कैसे आप निकालेंगे। संख्याओं का औसत 13 दिया है, आप सभी को ऐड कर लीजिए। यहाँ पे आप सभी को ऐड करेंगे तो ऐड कैसे करेंगे, आप करेंगे 12 प्लस 15 प्लस 19, उसके बाद है k और एक और वैल्यू है k प्लस फाइव, और इन सभी का एवरेज कितना दिया गया है, 13 दिया गया है, और टोटल वैल्यूज कितनी है वो आप देखिए, एक दो तीन चार और पाँच, तो डिवाइड बाय फाइव कर देंगे। बारह पंद्रह उन्नीस आप ऐड कीजिए, कितनी आएंगी, बारह प्लस पंद्रह प्लस उन्नीस छियालीस, छियालीस और पाँच कितनी आई जाएंगी, इक्यावन आ जाएंगी। इक्यावन प्लस के और के कितना आ जाएगा, टू के आ जाएगा, और ये आ जाएगा थर्टीन, ठीक है। थर्टीन इंटू फाइव कितना आ जाएगा, हाँ थर्टीन इंटू फाइव कितना आ जाएगा यहाँ पे, हाँ ये आ जाएगा सिक्सटी फाइव। तो टू के की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टू के की वैल्यू आ जाएगी फोर्टीन, तो के की वैल्यू कितनी आ गई, सेवन आ गई। तो ऑप्शन नंबर थ्री जो था वो इसका क्या था, राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री, यहाँ पे औसत जो थी वो आपको बतानी थी, तो औसत आप चेक कीजिए क्या इसका राइट आंसर रहेगा। तो इस क्वेश्चन में आपको यहाँ पे जो क्वेश्चन नंबर 63 दिया गया है उसमें आपको औसत जो था वो निकालना था। तो औसत के लिए आप इन सभी को क्या करेंगे, ऐड करेंगे, 48, 50, 53, 55 और 49, और जितने ये टोटल व्यक्ति हैं तो डिवाइड बाय आप 5 कर देंगे। मैं 48 प्लस 50 प्लस 53 प्लस 55 और प्लस 49, और सबको ऐड करके डिवाइड बाय 45 5 से आप डिवाइड करेंगे तो सबको ऐड करके बनेगा 255 और डिवाइड बाय 5, तो आपके पास ये आंसर कितना आएगा, 51। तो जो कि ऑप्शन नंबर सेकंड में था, ये इसका राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन था सिक्सटी फोर्थ क्वेश्चन। देखिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी जो है वो इसका एक्यूरेट रहेगा, ऑप्शन नंबर सी 64 का राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बिल्कुल इजी सा था, आपको यहाँ पे वैल्यूज को सॉल्व करना था। एलसीएम मेथड आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। तो x upon y plus five को आप इस वाले पोर्शन को पहले आप सॉल्व कर सकते हैं। तो इस वाले पोर्शन को मैं यहाँ पे सॉल्व कर लेता हूँ। x दिया है थर्टी डिवाइड बाय वन ट्वेंटी और प्लस के फाइव, ये आपका कट जाएगा, वन बाय फोर आ जाएगा। ये one by four plus five LCM लेंगे तो एलसीएम कितना आ गया, फोर आ गया। ये आ जाएगा एक और चार पंजे बीस, बीस और एक कितने, इक्कीस बटा चार। इसको सॉल्व करके इक्कीस बटा चार आ जाएगा। और ब्रैकेट खुलेगी तो बाहर सोलह है, सोलह गुना इक्कीस बटा चार और माइनस के वन, चार से चार गया चार, चार को इक्कीस से गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा चार और एट्टी फोर, एट्टी फोर और हाँ सॉरी प्लस के वन है तो एट्टी फोर और प्लस वन एक कितना आ जाएगा एट्टी फाइव आ जाएगा। ऑप्शन नंबर वन जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स, इसका दाशमलव रूप जो था फ्रैक्शन डेसिमल फॉर्म में हमें बताना था। तो देखिए फाइव बाई एट को हम क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। फाइव बाई एट को डिवाइड करेंगे तो देखिए इस एट को हटाने का सबसे अच्छा जो मेथड होता है वो होता है multiply by hundred and divide by hundred, multiply hundred divide by hundred, और यहाँ से आप इस चीज़ को जो है वो इजीली सॉल्व कर सकते हैं। आप एक और multiply hundred by divide by hundred कर सकते हैं, क्योंकि ये आपका चार से पच्चीस से कट जाएगा, पच्चीस से कट जाएगा, ये आ जाएगा चार, और चार से ये काट के इस, इसको कट करके भी क्या आएगा पच्चीस आएगा। पच्चीस को पच्चीस से करेंगे आ, हाँ तो आपका कितना आ जाएगा छः सौ पच्चीस आएगा ये। हाँ, या फिर आप इसको क्या कर सकते हैं, ये ऐसे भी आपका मेथड ठीक है, ये थोड़ा सा लेंथी जाएगा छोटे बच्चों के लिए। आप इसको डायरेक्ट क्या कीजिए, फाइव से आप एट से डिवाइड कर दीजिए, ये आएगा पॉइंट लगेगा, ये यहाँ पे लगेगी कितनी जीरो, फिर जाएगा ये छः से, छः से जाएगा, ये आ जाएगा अड़तालीस, दो और ज़ीरो, उसके बाद कितना आ जाएगा टू, ये आ जाएगा सोलह और ये चार ज़ीरो और आठ पंजे चालीस, यानी कि zero point six two five. Option number C इसका राइट आंसर रहेगा। Next question sixty seventh question है, इक्कीस से सभी छोटी अभाज्य संख्याओं का औसत आपको ज्ञात करना है। तो इक्कीस से सभी छोटी कौन सी, सबसे पहली आएगी दो, फिर आएगी तीन, पाँच, सात, फिर ग्यारह, फिर तेरह, फिर सत्रह और लास्ट आएगी उन्नीस। इक्कीस भी है लेकिन इक्कीस से छोटी बताई है तो इक्कीस को काउंट नहीं करेंगे। इन सभी का योग जो है वो आपका सेवेंटी सेवन बनेगा। सो राइट आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर वन इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्सटी एट्थ क्वेश्चन है, तो इसमें आपको जो इसका राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन नंबर सेकंड, क्योंकि यहाँ पे आपको बताया था ऐसी स्टेटमेंट आपको बतानी है जो आपकी फॉल्स हो, जो करेक्ट नहीं है, सही नहीं है, तो ऑप्शन नंबर टू जो है वो इसके साथ मैच कर जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन्थ में आपको बताया गया कि कुछ हाँ तीस बच्चे हैं, इनको पार्टी दी गई, तो आप क्या कीजिए, जितने जितने रुपए लगे थे, साढ़े चार सौ लगे, उसके बाद तीन सौ लगे, उसके बाद टू सेवेंटी लगे, सभी को आप ऐड कर लीजिए और जो भी ऐड करके आएगा उसको आप थर्टी से डिवाइड कर दीजिए। तो थर्टी से डिवाइड करके जो है वो आपके पास थ्री फोर, थर्टी फोर जो है वो आपका राइट आंसर इसका बन, बनेगा। हाँ, यहाँ पे एक बच्चे के द्वारा ये किया भी गया है, इस तरीके से क्वेश्चन आपका रहेगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, जैसे सेवेंटी क्वेश्चन है, ये काफ़ी बार एग्जाम में आपसे पूछा गया है। पहले भी एक क्वेश्चन हमने किया है, लेकिन एक्स की फॉर्म में था कि तेरह बटा ग्यारह में क्या जमा किया जाए कि बारह बटा छः आ जाए, कुछ इस तरीके का क्वेश्चन किया था। तो सेवेंटी क्वेश्चन में भी ऐसा ही प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताया गया है कि चार हज़ार नौ को अगर आपको चाहिए तो पैंतीस जीरो नौ और इक्कीस पैंसठ के योग में से क्या घटाया जाए, तो इन दोनों को आप ऐड कर लीजिए, दोनों को ऐड करके आ जाएगा फाइव सिक्स सेवन फोर, और उसमें से क्या घटाया जाए कि आपके पास ये आ जाए, तो आप इसमें से फोर जीरो जीरो नाइन को कम कर दें तो आपके पास वन सिक्स सिक्स फाइव आएगा। तो अगर इस वैल्यू को अगर आप कम कर देंगे तो आपके पास फोर जीरो जीरो नाइन जो है वो आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 71, 199 का जो था आपके पास रूप पूछा गया था, इसका राइट आंसर था सी एक्स सी आई एक्स, ये इसका राइट आंसर है जो कि ऑप्शन नंबर थर्ड आपके पास दिया गया था। नेक्स्ट 72 है, रोमन्स में फिर से पूछा था। देखिए ये 20 और 1 21 बने, माइनस के 10 और 5 15, ब्रैकेट बंद, उसके बाद है माइनस के वी मतलब 5 और 1 यानी कि 6 प्लस, उसके बाद जो था ये दिया गया था 1173 दिया गया था। 21 में से 15 गए 6 और 6 में से 6 गए तो 0, ये तो कट जाएगा, आपके पास यही वैल्यू बचेगी, तो यही सेम जो है वो आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर वन। 1173 का ये रोमन था, M C L X X and triple I, तो ऑप्शन नंबर वन इसका राइट आंसर था। नेक्स्ट था हरीश, कई क्वेश्चन था, हरीश अपनी कार के लिए जो है वो फोर्टी फाइव किलोमीटर पर आवर की गति से जो है वो चलाता है। देखिए यहाँ पे आपको आंसर जो था वो इसका बताना था, क्या इसका राइट आंसर रहेगा। हाँ ट्राई कीजिए आप, क्या इसका राइट आंसर है। तो स्पीड हमारे पास दी गई थी फोर्टी फाइव, आप speed is equal to distance over time का आप फॉर्मूला लगाइए। स्पीड आपके पास है फोर्टी फाइव और डिस्टेंस दिया गया था ट्वेल्व, वैल्यू आप भर लीजिए। तो टाइम का फॉर्मूला क्या बनेगा, डिस्टेंस बाय स्पीड, तो डिस्टेंस आपकी आ गई बारह बटा पैंतालीस और उसके बाद आप मल्टीप्लाई कर देंगे सिक्सटी से, क्योंकि आपको जो है वो मिनटों में बताना है। तो पंद्रह से कट जाएगा तीन बार, पंद्रह से चार बार, चार से बारह कटा चार बार, चार को चार से करेंगे सोलह। ऑप्शन नंबर थर्ड जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर है, देखिए चालीस मिनट में चौबीस किलोमीटर की दूरी तय करेगा, तो इस क्वेश्चन को आप कैसे करेंगे। देखिए थोड़ा सा इसका साइज मैं छोटा कर देता हूँ।
हाँ ठीक है, तो देखिए फॉर्मूला फिर से वही लगेगा, speed is equal to distance over time का, और हमें जो है वो टाइम दिया गया है और डिस्टेंस दिया गया है, तो स्पीड हम निकाल लेंगे। स्पीड कितनी आ जाएगी, 24 का डिस्टेंस है और बटा 40, लेकिन ये मिनट में है तो हमें आवर्स में चाहिए, तो डिवाइड बाय 60 करेंगे तो यहाँ पे 60 आएगा, तो 60 नीचे से कहाँ चला जाएगा, फिर ऊपर चला जाएगा, इसलिए ऊपर लिख दिया। 0 से 0 चलेगी, 6 से ये 24 आएगा 6 बार, 6 को 6 से करेंगे कितना आ गया 36। अब स्पीड कितनी आ गई, 36 आ गई, ठीक है जी। लेकिन अभी तक ये क्वेश्चन सॉल्व नहीं हुआ है क्योंकि यहाँ पे बताया गया है वह अपनी गति को 4 किलोमीटर अगर बढ़ा दे, अगर 36 की स्पीड है तो अब जब उसने 4 को बढ़ा दिया तो कितना आ जाएगा, तो स्पीड कितनी आ गई उसकी, नई जो स्पीड है वो कितनी आ जाएगी, 40 आ जाएगी। अब उस 40 की स्पीड से उसी दूरी को तय करेगा, 40 की स्पीड से उस 24 किलोमीटर की दूरी को तय करेगा तो कितना समय वो लेगा, ये चीज़ जो थी वो पूछी गई थी। तो टाइम का फॉर्मूला जो होता है वो होता है डिस्टेंस डिवाइड बाय स्पीड। तो डिस्टेंस कितना है, डिस्टेंस जो है वो दिया गया है 24 किलोमीटर और जो टाइम है वो दिया गया है, सॉरी स्पीड दी गई है 40 किलोमीटर प्रति घंटा। तो इस घंटे को जो है वो हमें चेंज करना है तो इंटू सिक्सटी करेंगे, फिर से वही तरीका, 4 से ये 24 कटा 6, 6 को 6 से गुणा करेंगे तो 36, यानी कि ऑप्शन नंबर थर्ड जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन था क्वेश्चन नंबर 75। तो यहाँ पे बत, आपको बताया था कि अमृता जो है वो पाँच सौ रुपये लेके चली है, पाँच सौ रुपये उसके पास थे और पाँच सौ में से पहले उसने एक सौ पैंतीस पॉइंट फाइव ज़ीरो ख़त्म कर दिए, उसके बाद तीस रुपये पचास पैसे ख़त्म किए, उसके बाद तीन पॉइंट पचहत्तर पैसे ख़त्म किए, उसके बाद अड़तालीस रुपये रंगों के लिए और उसके बाद एक सौ बयालीस की उसने ज्योमेट्री ले ली। तो 500 से आप इन सारी वैल्यूज़ को क्या करेंगे, कम करेंगे तो आपके पास एक सौ चालीस पॉइंट टू फाइव जो है वो आंसर बचेगा, जो कि ऑप्शन नंबर थर्ड आपके पास दिया गया था। यही इस क्वेश्चन का राइट आंसर था। तो ये हमने मैथ के सेक्शन के सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए। आई होप आपको क्लास अच्छी लगी। जल्द ही इंग्लिश का सेक्शन मैं आपके साथ यहाँ पे शेयर करूंगा। तब तक के लिए आप वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए, लाइक ज़रूर कीजिए और कितने आपके मैथ, मैथ के आंसर सही हैं कमेंट करके अपना स्कोर ज़रूर शेयर कीजिए। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।